Madhya Pradesh कर्मचारी मंच के बैनर तले भोपाल में विभिन्न कर्मचारी संगठनों ने एक साथ प्रदर्शन किया। बारिश के बीच कर्मचारी अंबेडकर मैदान तुलसी नगर में जुटे और जमकर नारेबाजी की। प्रदर्शनकारी कर्मचारी रैली के रूप में सीएम हाउस की ओर जाने वाले थे, लेकिन मौके पर मौजूद पुलिस बल ने सभी कर्मचारियों को अंबेडकर मैदान के अंदर ही रोक लिया। इस दौरान कर्मचारी संगठनों ने अधिकारियों को अपनी मांगों के संबंध में ज्ञापन सौंपा।
Madhya Pradesh में चुनावी साल है और ऐसे में कर्मचारी संगठन आंदोलनरत है। कहीं ना कहीं चुनावी वर्ष होने के कारण कर्मचारियों को उम्मीद है कि वर्षों से जो उनकी मांगे लंबित है, सरकार इस बार उन पर विचार जरूर करेगी। यही कारण है कि आज तुलसी नगर में यहाँ पर Madhya Pradesh कर्मचारी संघ अपनी मांगों को लेकर आंदोलन कर रहा है। यहाँ से ये लोग रैली के रूप में मुख्यमंत्री निवास की ओर कूच करेंगे, जहाँ पर अपनी मांगों के संदर्भ में ज्ञापन देंगे। हमारे साथ मौजूद हैं संगठन के प्रांतीय अध्यक्ष अशोक पांडे जी, हम इनसे बात करते हैं। अ, पांडे जी, क्या मांगे हैं आपकी प्रमुख?
हमारी प्रमुख मांग है कि पुरानी पेंशन को बहाल किया जाए, केंद्र के समान महंगाई भत्ता केंद्रीय से दिया जाए, स्थायी कर्मियों को सातवें वेतनमान का लाभ दिया जाए, दैनिक वेतन भोगी कर्मचारी को नियमित किया जाए, अंशकालीन कर्मचारी को कलेक्टर दर का वेतन दिया जाए, नियमित किया जाए, वन सुरक्षा श्रमिक को भी कलेक्टर दर का वेतन दिया जाए, कंप्यूटर ऑपरेटर कर्मचारियों को नियमित किया जाए, अस्थायी कर्मचारियों को अनुकंपा नियुक्ति बहुत जरूरी है, वो उसका लाभ दिया जाए, सामाजिक सुरक्षा का लाभ दिया जाए, पीएफ, बीमा, मेडिकल, अवकाश सुविधा, इसका लाभ दिया जाए। और कर्मचारी कर्मचारी है तो अस्थायी और स्थायी कर्मचारी में भेदभाव न रखा जाए। जैसा स्थायी कर्मचारी को लाभ दिया जाता है, नियमित कर्मचारी को दिया जाता है, वैसे ही लाभ अस्थायी कर्मचारियों को भी दिया जाए। ये हमारी प्रमुख मांग है।
आ, क्या लगता है सरकार मांगों को कितनी गंभीरता से लेगी?
लेना पड़ेगी सरकार को गंभीरता से मांग, क्योंकि ये लाखों कर्मचारियों से जुड़ी हुई मांग है। आप देख रहे हैं कि बरसात के सीजन में भी प्रदेश के कोने-कोने से कर्मचारी भोपाल आया है, अपनी आवाज़ बुलंद कर रहा है, सरकार तक अपनी मांगों को पहुंचाने की पहल कर रहा है और सरकार अन्य संवर्ग की कर्मचारी संवर्ग की मांगों को भी संज्ञान में ले चुकी है। अब ये जो कर्मचारी कतार के अंतिम संवर्ग के कर्मचारी हैं और ये सरकार गरीबों के कल्याण के लिए बनी है, तो इनका भी कल्याण का निर्णय जरूर लेगी, इसे हमें आशा और विश्वास है।
यदि फिर भी मांगे पूरी नहीं होती है तो आंदोलन किस तरीके से आगे बढ़े?
आगे हम और बड़ा निर्णय लेंगे, उग्र आंदोलन करेंगे, आमरण अनशन करेंगे, सत्याग्रह करेंगे, जरूरत पड़ी तो भूख हड़ताल करेंगे, लेकिन अपनी मांग को मंजूर जरूर कराएंगे।
फिर भी नहीं होती है तो क्या चुनाव पे कोई असर पड़ेगा?
बिल्कुल, जो हमें हमें खाना देगा हम उसका बजाना करेंगे और जो नहीं भूखा रखेगा तो उसकी हम उपेक्षा करेंगे।
आ, ये थे हमारे साथ प्रांतीय अध्यक्ष पांडे जी। साफ तौर पर कहना है कि यदि कर्मचारियों की मांगों को पूरा नहीं किया गया तो आने वाले समय में इसका असर चुनाव पर भी देखने को मिल सकता है। कैमरामैन रहमान खान के साथ राहुल शर्मा, TheSootr, भोपाल।